Hello friends, welcome back to my channel Rozana Vlogify. दोस्तों, आज हम आपको बताएँगे नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य के बारे में। नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य अहमदाबाद से लगभग 40 से 50 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह एक आश्चर्यजनक प्राकृतिक आश्रय स्थल है। 120.82 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैला यह अभ्यारण्य पक्षी देखने वाले और प्रकृति के प्रति उत्साही लोगों के लिए स्वर्ग है। यहाँ पक्षियों की 250 से अधिक प्रजातियों घर है, जिनमें पेलिकन, राजहंस, बगुले, सारस और अन्य कई पक्षी शामिल हैं। नल सरोवर का इतिहास पंद्रहवीं शताब्दी का है, जब साबरमती नदी पर एक चेक डैम के निर्माण के परिणाम स्वरूप झील बनाई गई थी। झील का उपयोग शुरू में सिंचाई के लिए और आसपास के गांवों के लिए पीने के पानी के स्रोत के रूप में किया जाता था। दोस्तों, समय के साथ झील विभिन्न प्रकार की पक्षी प्रजातियों के लिए एक महत्वपूर्ण निवास स्थान बन गई। स्थानीय समुदायों ने इसके पारिस्थितिक महत्व को मान्यता दी। बीसवीं शताब्दी के शुरुआत में ब्रिटिश औपनिवेशिक प्रशासन ने नल सरोवर के महत्व को आर्द्रभूमि पारिस्थितिक तंत्र के रूप में मान्यता दी और इसे एक संरक्षित क्षेत्र के रूप में स्थापित किया गया। उन्नीस सौ उनहत्तर में गुजरात सरकार ने मुख्य रूप से अपनी पक्षी आबादी की रक्षा के लिए नल सरोवर को एक पक्षी अभ्यारण्य घोषित किया। दोस्तों, नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य का एक विशाल क्षेत्र है, जिनमें 120.82 वर्ग किलोमीटर झील शामिल है, जो उथले पानी के साथ एक शांत दलदली भूमि है। यह मूल रूप से एक प्राकृतिक झील है। यह गुजरात राज्य में सानंद गांव के पास अहमदाबाद के पश्चिम में लगभग चौंसठ किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह अपने ज्वलंत पक्षियों के लिए प्रसिद्ध है, जो साइबेरिया से पलायन करते हैं। नल सरोवर आर्द्रभूमि गुजरात में सबसे बड़ा आर्द्रभूमि पक्षी अभ्यारण्य है और भारत में सबसे बड़ी आर्द्रभूमि में से एक है। मित्रों, नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य को अप्रैल उन्नीस सौ उनहत्तर में एक अभ्यारण्य घोषित किया गया था। इसे रामसर सम्मेलन स्थल अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्रभूमि के रूप में प्रस्तावित किया गया था। नल सरोवर को 24 सितंबर 2012 को रामसर साइट घोषित किया गया था। यह 2005 के बाद से एकमात्र झील है जिसे भारत में रामसर साइट घोषित किया गया है। ऐसा कहा जाता है कि पूर्व में इसका संबंध उत्तर में रण और दक्षिणी भाग में खंभात की खाड़ी से था। हालांकि ये दो समुद्री लिंक आजकल मौजूद नहीं है। नल सरोवर शहर के जीवन की हलचल के बीच शांति की वापसी के रूप में कार्य करता है। सर्दियों का मौसम पक्षियों की लगभग 210 प्रजातियों को चिन्हित करता है और विभिन्न प्रकार के पौधों और जानवरों को आश्रय देता है। दोस्तों, इसके अलावा लुप्त प्राय जंगली गधे और काले कीड़े सहित कुछ स्तनपायी प्रजातियां इसकी प्रवासी पक्षी आबादी में गुलाबी पेलिकन, राजहंस, सफेद सारस, ब्राह्मणी बत्तख और बगुले शामिल हैं।
जल पक्षी नाम के करोड़ों प्रवासी पक्षी मानसून के महीनों के बाद अभ्यारण्य में आते हैं। पक्षी अभ्यारण्य में शीत ऋतु और वसंत ऋतु में विभिन्न प्रकार के पक्षी आते हैं। यह आर्द्रभूमि पक्षियों की 250 से अधिक प्रजातियों को आश्रय देता है। बतख, कालहंस, हवासील और राजहंस सुबह और शाम को सबसे अच्छे रूप में देखे जाते हैं और एक दिन के भ्रमण के रूप में अभ्यारण्य का सबसे अच्छा दौरा किया जाता है। दोस्तों, नवंबर और फरवरी के बीच घरेलू और प्रवासी पक्षियों के विशाल झुंडों का आश्रय है। नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य में शुद्ध जल उपलब्ध कराने के लिए रिवर्स ऑस्मोसिस प्लांट भी लगाया गया है। प्रवासी अमीन भाई चरवाहे झील के द्वीप को आबाद करते हैं और किनारे पर पधार है, जो लोग नर्तक, कारीगर और नाविक हैं। पंख वाली आबादी के जमावड़े को देखने के लिए कोई भी देसी नावों में झील के चारों ओर जा सकता है। दोस्तों, घूमने का सबसे अच्छा समय है वसंत ऋतु और सर्दियों के महीने के दौरान हजारों प्रवासी पक्षियों के साथ साथ देसी पक्षियों की प्रजातियां झील के किनारे झुंडों में रहती है। आप अक्टूबर और फरवरी के महीनों के बीच भी अभ्यारण्य जा सकते हैं। सभी दुर्लभ पक्षी प्रजातियों की एक झलक पाने के लिए सुबह या शाम के समय झील के किनारे होना। दोस्तों, अभ्यारण्य में जाने का समय है सुबह के छः से शाम के छः बजे तक। दोस्तों, आज का ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा comment बॉक्स में ज़रूर बताएं। ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।